प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन की समस्याओं को दूर करेंगे यदि आप इस काम को करते हैं।
मेरे खुदा जब बीमारियों से होकर ये गुजर रहे हैं पिता, हॉस्पिटलों में हैं प्रभु, दुर्बलताएँ, दर्द, तकलीफ प्रभु, घाव प्रभु यीशु मसीह प्रभु ये अपने शरीरों में महसूस कर रहे हैं, परंतु तेरा वचन कहता है मैं तेरे सारे रोगों को चंगा करूँगा।
यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो Prayer Center में कॉल करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में और हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर सुबह के लिए जो उसने आप और मेरे जीवन में, हम सब के जीवनों में जोड़ी है। इसके लिए हम प्रभु का धन्यवाद करेंगे। आज के पूरे दिन को हम प्रभु के हाथों में देंगे ताकि हमारा दिन, हम सब का दिन बहुत अच्छा गुजरे। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन की हर एक समस्याओं को आपके जीवन से दूर करेंगे। प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन की समस्याओं को दूर करेंगे यदि आप इस काम को करते हैं। यदि आप रोज सुबह शाम इस काम को करते हैं तो आप एक समस्याओं से मुक्त जीवन व्यतीत करेंगे, खुशी आशीषों से भरा हुआ जीवन व्यतीत करेंगे। क्या काम करना है आपको? परमेश्वर के वचन पर भरोसा करना है, परमेश्वर के कहे हुए वचनों पर भरोसा। एक वचन हम लोग देखेंगे लूका रचित सुसमाचार उसका सात अध्याय सात पद, जहाँ पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
इसी कारण मैंने अपने आप को इस योग्य भी न समझा कि तेरे पास आऊँ, पर वचन ही कह दे तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा। आमीन।
दोस्तों, यहाँ पर कुछ इस प्रकार से हुआ, एक सूबेदार का सेवक बहुत बीमार है, यहाँ तक कि वो मरने पर है, मृत्यु के करीब है। और इस परिस्थिति में जब उस सूबेदार ने सुना कि यीशु मसीह उस नगर से होकर जा रहे हैं, तो उसने कुछ यहूदियों को, यहूदियों के पुरनियों को यीशु के पास भेजा, क्योंकि वो तो अन्य जाति था, लेकिन उसने यहूदियों को प्रभु यीशु मसीह के पास भेजा कि वो आए और उसके सेवक पर हाथ रखे और उसे चंगा करे। जब वो पुरनिये यीशु मसीह के पास गए तो उन्होंने यीशु मसीह से कहा कि ये व्यक्ति इस योग्य है, ये जो सूबेदार है ये इस योग्य है कि इसकी मदद की जाए, क्योंकि ये बहुत भला आदमी है, इसने हमारे लिए बहुत दान दिए हैं, इसने हमारा आराधनालय का भवन भी इसी ने बनवाया है, इसलिए ये जरूरी है कि तू उसके पास जाए और उसके सेवक को चंगा करे। ये भला व्यक्ति है, इसके लिए होना चाहिए। और यीशु मसीह ने उनकी बात को मान लिया। यीशु मसीह ने उनकी बात को सुना और यीशु मसीह उनके साथ में उस सूबेदार के घर चल पड़े। बाइबल कहती है जब वो उस घर से थोड़ा दूर ही था तो उस सूबेदार ने फिर से अपने कुछ दोस्तों को भेजा, ये कहते हुए कि प्रभु मैं इस योग्य नहीं हूँ कि तू मेरी छत के तले आए।
तू अब दुख मत उठा, बल्कि वहीं से वचन कह दे तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा। केवल अपने मुंह से वचन कह दे तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा। और प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि ऐसा विश्वास मैंने पूरे इज़राइल में नहीं देखा, ऐसा विश्वास जो मेरे वचन पर विश्वास कर रहा हो, ऐसा व्यक्ति जो केवल शब्दों पर विश्वास कर रहा है मैंने नहीं देखा, ऐसा विश्वास करने वाला व्यक्ति मैंने नहीं देखा, ऐसा बड़ा विश्वास मैंने नहीं देखा। जबकि मैं तो इनके घर के निकट ही हूं, प्रभु यीशु मसीह तो घर के निकट ही थे। कुछ ही समय था जब प्रभु यीशु मसीह उनके घर में पहुंचते और उस सेवक के लिए प्रार्थना करते और वो चंगा हो जाता। लेकिन उस सूबेदार ने कहा कि तू यहां मत आ, वहीं से वचन कह दे, तो दुख मत उठा, इतने दूर मत आ, मैं इस योग्य भी नहीं हूं, तो वहां से वचन कह दे, केवल वचन कह दे। दोस्तों, मैं सोचता हूं ये सूबेदार वचन की सामर्थ्य को जानता था। ये जानता था कि वचन में कितनी सामर्थ्य है, ये जानता था कि वचन में जीवन है, ये जानता था कि यदि प्रभु यीशु मसीह वचन कह देंगे तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा। वो जानता था कि वचन बहुत पावरफुल है। तभी तो प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि ऐसा विश्वास मैंने पूरे इज़राइल में नहीं देखा जिन्होंने वचन पर विश्वास किया हो। दोस्तों, आज मैं आपसे कहना चाहूंगा, और प्रभु यीशु मसीह ने जब, जब वो लोग उस सूबेदार के घर पहुंचे, प्रभु यीशु मसीह फिर उसके घर नहीं गए, लेकिन लोग जब वहां पहुंचे तो पता चला कि वो उसी समय उसका सेवक चंगा हो गया था जिस घड़ी प्रभु यीशु मसीह से वे लोग बातचीत कर रहे थे। वो उसी समय चंगा हो गया था और वो बिल्कुल स्वस्थ और भला चंगा हुआ। दोस्तों, आज मैं आपसे कहना चाहूंगा, आज सुबह में मैं आपसे आपको उत्साहित करना चाहूंगा, आपको भी इस सूबेदार की तरह वचन पर भरोसा करना है, वचन पर भरोसा करना है। अगर आप और मैं वहां पर होते तो हम कहते हाँ प्रभु आ हमारे घर में आ, आ मेरे बेटे के लिए या फिर मेरे सेवक के लिए प्रार्थना कर। लेकिन उस सूबेदार ने ऐसा नहीं किया। उसने कहा तू यहां मत आ, लेकिन वचन कह दे, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वचन कह दे। और प्रभु यीशु मसीह ने कहा और वो चंगा हो गया। दोस्तों, आज मैं आपको उत्साहित करूंगा कि वचन पर भरोसा करें, वचन पर भरोसा करें। अपनी परिस्थिति के अकॉर्डिंग जो परमेश्वर के पवित्र शास्त्र में परमेश्वर के मुख से निकले हुए जो वचन हैं उन पर भरोसा करें, उन पर विश्वास करें। हर एक वचन जो प्रभु के मुख से निकला है, जो बाइबल में लिखा हुआ है, वो जीवित है, उसमें सामर्थ्य है।
उसमें फलवंत होने की सामर्थ्य है। यदि आप उस पर भरोसा करेंगे, यदि आप उसे प्रोक्लेम करेंगे, यदि आप उस पर मनन करेंगे, तो वो आपके जीवन में फलवंत होगा, आपके परिवार में फलवंत होगा। वो एक बीज के समान है। जब आप किसी बीज को बोते हैं, उसे सींचते हैं, उसे, उसे पानी देते हैं, उसकी देखरेख करते हैं, तो वो बढ़ता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है और एक दिन एक बहुत बड़ा पेड़ बन जाता है जिसमें अनेकों फल लगते हैं। तो वो वचन का बीज, उसको आपको दिन रात मनन करना है, उसको आपको खाना है। जब आप दिन रात मनन करेंगे तो वो फलवंत होगा, वो फलवंत होगा आपके हृदय में, आपके परिवार में, आपके जीवन में वो फलवंत होगा। और जब वो फलवंत होगा तो बहुत सारे फल लगेंगे, आप आशीषित होंगे, आप सफल होंगे, आप चंगे होंगे, आपके परिवार में शांति होगी, आनंद होगा, खुशियां होंगी। परंतु कब होगा ये सब? हर एक समस्या से आप छुटकारा पा चुके होंगे, लेकिन कब होगा ये सब? जब आप इस सूबेदार की तरह परमेश्वर के वचन पर भरोसा करेंगे। अपने घर में वचनों को लगा दें। आप यदि कभी मौका मिले हमारे घर में आने का, तो हमारे चारों तरफ हर कमरे में, हर दीवार में वचन ही वचन लगे हुए हैं। जिन वचनों पर हम भरोसा करते हैं, जो हम चाहते हैं कि प्रभु हमारे जीवन में करे, उन वचनों को हमने अपनी दीवारों पर लगा रखा है, अपनी डायरी में लिखा हुआ है, अपने हर जगह पर वो वचन लिखे हुए हैं। ऑफिस में वचन है, जहां जाओगे वहां आपको हमारे पूरे घर में वचन ही वचन मिलेंगे। यही मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आप वचन को अपने घरों में लगा दें, वचन को लगा दें। प्रभु उस वचन को आपके घर में जीवित करेगा, वो वचन आपके घर में फलवंत हो जाएगा। एक वचन लगाएं अपने घर में कि कोई भी दुख मेरे डेरे के निकट नहीं आएगा। प्रभु आपके परिवार में, आपके घर में, आपके जीवन में इस वचन को पूरा कर देगा, इस वचन को फलवंत कर देगा। सूबेदार कहता है कि केवल वचन कह दे, और आप आज आपको भी यही करना है। वचन, एक वचन को पकड़ लें, एक वचन को थाम लें और उस पर दिन रात मनन करते। रोज सुबह उठें तो उस वचन को पढ़ें, जब सोएं तो उस वचन को पढ़ें जो आपने अपनी दीवारों पर लगा रखे हैं। परमेश्वर उन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे और निश्चय पूरा करेंगे, क्योंकि वचन सामर्थी है, वचन में जीवन है, वचन फलवंत होता है, वचन खुद प्रभु यीशु मसीह है। बिना वचन के कुछ नहीं होता। वचन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आप समझ गए होंगे कि आपको क्या करना है। और यदि आपको वचन चाहिए अपने घरों पर लगाने के लिए तो आप हमारे इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको वचन भेज दिए जाएंगे। उन वचनों के लिए हमने प्रार्थनाएं की हैं, और यदि आप उन्हें अपने घरों में लगाते हैं तो प्रभु उन वचनों को आपके जीवन में, आपके परिवार में फलवंत करेंगे। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन। दोस्तों, हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है, रोज सुबह शाम प्रार्थनाओं में शामिल हो रहे हैं, दोस्तों को बता रहे हैं, अपने रिश्तेदारों को बता रहे हैं और सेवा कार्यों में अपने हाथों को बढ़ा रहे हैं। इन सब बातों के लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। बहुत से भाई बहन दान के द्वारा अपने हाथों को बढ़ा रहे हैं, उनके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। सो प्रभु आपको आशीष दे।
ਜੈ ਮਸੀਹ ਦੀ। ਮੈਂ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਮੈਂ 11 ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬੁਖਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਖੰਘ, ਖਾਂਸੀ ਔਰ ਜ਼ੁਕਾਮ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। 20 ਦਿਨ ਤੱਕ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਰਹੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਪੋਤੀ ਨੇ, ਜੈਸਮੀਨ ਨੇ Prayer Center ਵਿੱਚ prayer ਲਿਖ ਕੇ ਭੇਜੀ, ਰਿਕੁਐਸਟ ਭੇਜੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਦੋਂ ਜਵਾਬ ਆਇਆ ਉਸ ਦਿਨ ਪਹਿਲੀ ਤਰੀਕ ਨੂੰ, ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੋ ਗਈ। ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਤੇ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਹੋਰ ਛੋਟੀ ਗਵਾਹੀ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦਾ ਸੀ ਸਾਨੂੰ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਦੁਖੀ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ prayer ਰਿਕੁਐਸਟ ਭੇਜ ਦਿੱਤੀ Prayer Center ਵਿੱਚ, ਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਉੱਧਰ ਪ- ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇਗੀ ਤੇ ਉਸੇ ਦੇ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਇੱਧਰ ਸਭ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਤੋਂ ਹਟ ਗਿਆ ਤੇ ਸ਼ਰਾਬ ਨੂੰ ਵੀ ਘਟ ਗਿਆ। ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਛੋਟੀ ਗਵਾਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਨੂੰ ਖਾਂਸੀ ਵਗੈਰਾ ਬਹੁਤ ਚੜ੍ਹਦੀ ਸੀ, ਸਤਨਾਮ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੁਖਾਰ ਸੀ, ਉਸ ਲਈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਭੇਜੀ Prayer Center ਵਿੱਚ ਔਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ prayer ਕੀਤੀ ਤੇ ਉਹ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਹੁਣ ਠੀਕ ਠਾਕ ਆ ਖਾਂਸੀ ਤੋਂ ਵੀ। ਔਰ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਮਨਜਿੰਦਰ ਬੇਟਾ, ਉਸ ਦੀ ਲੱਤ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹ, ਅਹ, ਉਸ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ 28 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਇਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਉਹ ਠੀਕ ਠਾਕ ਆ। ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ, ਟੀਮ ਦਾ, Amrita sister, pk masih brother ਦਾ, ਔਰ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਬਹੁਤ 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 ਕਰੋੜ ਕਰੋੜਾਂ ਵਾਰ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇਵੇ ਔਰ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦੇ ਰਹੋ। ਆਮੀਨ।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर सुबह के लिए। मैं आशा करती हूँ आप सबने प्रभु के वचन को सुनकर बहुत आयत से आशीष पाई है और सच में प्रभु यीशु मसीह वचन के द्वारा कार्य करते हैं। सो आइए हम सब मिलकर प्रार्थना करें।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान हमारे प्यारे पिता, हम आपका धन्यवाद करते हैं, आपकी प्रशंसा, आपकी बड़ाई, आपकी तारीफ करते हैं, आपकी महिमा को करते हैं परमेश्वर। हम घटे प्रभु यीशु, आप बढ़े मेरे खुदावंद। धन्यवाद देते हैं पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा। हालेलुया। Thank you father. मैं धन्यवाद करती हूँ आज की सुंदर सी सुबह के लिए प्रभु, रात के विश्राम, अच्छी नींद, सुरक्षा के लिए, प्रोटेक्शन के लिए आपका धन्यवाद। और आज के नए दिन में प्रभु हम सबको जीवितों की पृथ्वी पर जीवित रखने के लिए आपका धन्यवाद करते हैं, आपका सम्मान आदर करते प्रभु। हम सच में मेरे खुदावंद इस बात के लिए धन्यवादी हैं प्रभु कि तू हमें अपने पंखों तले हिफाजत से रखता है और हर एक नया दिन प्रभु हम तेरे अनुग्रह और तेरी दया, तेरी करुणा से देखने पाते हैं, क्योंकि प्रभु तेरा वचन भी इस बात को कहता है कि जो तेरी करुणा है वो जीवन से भी उत्तम है। हालेलुया। सच में मेरे परमेश्वर तू भला परमेश्वर है प्रभु जी, और हम तेरी उपासना करते हैं प्रभु। तू हमारे संग संग चलने वाला, हमें कभी ना छोड़ने वाला और कभी ना त्यागने वाला परमेश्वर है प्रभु। हर समय प्रभु हमारी शील्ड बनकर प्रभु आप हमारे सामने खड़े रहते परमेश्वर, हमें प्रोटेक्ट करते, बचाते परमेश्वर पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे परमेश्वर प्रभु। सच में मेरे प्रभु यीशु, आज जितने भाई बहन हमारे साथ इस सुबह में प्रार्थना में शामिल हैं, यीशु नासरी के नाम से वो आशीष पाएं। यीशु नासरी के नाम से उनके जीवन में आज आश्चर्य कर्म हो प्रभु। तेरे होली स्पिरिट के गाइडेंस को आज के दिन में वो महसूस करे प्रभु। तेरी उपस्थिति को पूरे दिन भर में महसूस करे प्रभु। अपने परिवार के साथ, अपने बच्चों के साथ, अपने फैमिली में प्रभु तेरी होली प्रेजेंस को महसूस करे। इस समय प्रभु एक एक को प्रभु अपने पवित्र आत्मा से अभिषेक करे खुदावंद। अपना ताजा अभिषेक परमेश्वर आज की सुबह में प्रभु आप हमें दें प्रभु। हर एक को अनॉइंट करे परमेश्वर पिता। Thank you Lord Jesus. प्रभु आप धन्य हैं, आपके जैसा कोई नहीं है। आप हमारे जीवन का हिस्सा हैं, आप हम सबका पार्ट है परमेश्वर पिता। Thank you Lord Jesus. सच में प्रभु जब आप हमारे जीवन का हिस्सा हैं तो आप अपने अनुसार हमें चलाएं, आप हमने हमारे जीवनों में आके कार्य करें प्रभु यीशु मसीह। आप सब जानते हैं, भूत भविष्य वर्तमान आप सब जानते हैं प्रभु। इस समय जितने लोग प्रभु हमारे साथ प्रार्थना में शामिल हैं, देश विदेशों से, जगह जगहों से प्रभु तेरे लोग प्रभु जो तेरे वचन के भूखे और प्यासे हैं, जो संगति और प्रार्थना में बढ़ने के लिए परमेश्वर हमेशा तैयार रहते प्रभु, उन्हें आप आशीषित करें खुदावंद। क्योंकि प्रभु तूने हमें ये सुंदर सा पल दिया है कि हमने वचन से सीखा प्रभु, वचन से हमने समझा। और सच में मेरे खुदावंद जिस प्रकार प्रभु वो सूबेदार का विश्वास हम देखते हैं परमेश्वर पिता कि सच में प्रभु उसने वचन पर भरोसा किया और प्रभु तुझसे कहा प्रभु तू वचन कह दे तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा। यस my Lord, इतना बड़ा फेथ परमेश्वर प्रभु हमको देखने को मिला और सीखने को मिला परमेश्वर कि उसने तेरे वचन पर भरोसा किया, उस बोले हुए वचन पर भरोसा किया परमेश्वर पिता। हाँ मेरे खुदावंद, आज प्रभु हम सबका जीवन भी कुछ इस प्रकार से हो पिता कि हम तेरे वचन पर विश्वास करने वाले हों, हम तेरे वचन के अकॉर्डिंग चलने वाले हों, हम तेरे वचन को अपने जीवन में जगह देने वाले हों और उस वचन के जी-, वचन के अनुसार अपने जीवन में उन आश्चर्य कर्मों को हम देख सके पिता।
प्यारे परमेश्वर, ऐसी दुआ, ऐसी प्रार्थना हम आपसे करते प्यारे परमेश्वर कि आप सहायता करें और मदद करें परमेश्वर पिता। प्रभु सूबेदार की तरह प्रभु इन भाई बहनों का विश्वास भी तेरे वचन पर हो। जब तूने वचन में कहा है मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, तो प्रभु आज जितने लोग अकेलेपन से प्रभु परेशान हैं, वो अकेले पड़ गए हैं, कोई भी साथ देने वाला नहीं, कोई भी स्टैंड लेने वाला नहीं है, परंतु तेरा वचन उनके लिए कहता है मैं तुम्हारे साथ में। आज इस बात पर, इस वचन पर वो बिलीव करे कि वो अकेले नहीं है। प्रभु जब तेरा वचन कहता है कि मैं तुम्हारे साथ जगत के अंत तक हूं, हाँ परमेश्वर, तो ये अपने जीवन के हर एक दिन में प्रभु तेरी उपस्थिति को महसूस कर सके। परमेश्वर मैं दुआ करती हूँ, तेरा वचन कहता है कि मैं तुझे कभी नहीं छोड़ूंगा और कभी नहीं त्यागूंगा। यस my Lord प्रभु, जब बहुत सी बातों में इन्हें ऐसा महसूस हुआ और ऐसे परिस्थिति से होकर गुजरे, जब लोगों ने इन्हें छोड़ दिया, बहुतों ने इन्हें त्याग दिया और प्रभु अकेला छोड़ दिया, परंतु पिता तेरा वचन इन्हें ढाढ़स देता है, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा और कभी नहीं त्यागूंगा। आज इस वचन पर ये बिलीव करे प्रभु। मेरे खुदा, जब बीमारियों से होकर ये गुजर रहे हैं पिता, हॉस्पिटलों में हैं प्रभु, दुर्बलताएं, दर्द, तकलीफ प्रभु, घाव प्रभु यीशु मसीह प्रभु ये अपने शरीरों में महसूस कर रहे हैं, परंतु तेरा वचन कहता है मैं तेरे सारे रोगों को चंगा करूंगा। आज इस वचन पर प्रभु हर एक बीमार व्यक्ति बिलीव करे कि प्रभु तू उनके सारे रोगों को दूर करेगा। प्रभु आज ये हर एक जन प्रभु अपनी परिस्थिति के अकॉर्डिंग प्रभु इस वचन को प्रभु ले लें, हर एक वचन को ये अपने जीवन में ले लें प्रभु, और उसे अपने जीवन का पार्ट बनाएं, अपने जीवन का हिस्सा बनाएं। ऐसी दुआ मैं करती हूँ पिता प्रभु यीशु, मैं दुआ करती हूँ प्रभु, जब इनके बच्चे प्रभु गलत रास्तों में चले गए हैं, गलत संगति में चले गए हैं प्रभु, जब प्रभु यीशु मसीह उनका जीवन मानो कि प्रभु बहुत ज्यादा गलत होता चला जा रहा है प्रभु, और ये देख रहे और ये निराश हो रहे हैं पिता, तो मैं दुआ करती हूँ कि तेरा वचन कहता है कि तुम्हारे संतान पृथ्वी पर पराक्रमी होगी, तुम्हारे लड़के यहोवा की ओर से सिखलाए हुए होंगे और उनके अंदर बड़ी शांति है। हाँ परमेश्वर, इन वचनों को क्लेम करते प्रभु इन बच, इनके बच्चों के लिए। हाँ मेरे प्रभु, आप उन्हें संवारे, आप उनके जीवन को ब्लेस करें खुदावंद, क्योंकि आप अपने लोगों के और उनके बच्चों को, उनके परिवार को कभी नहीं छोड़ते हैं पिता। मेरे परमेश्वर, ये जब कर्ज में है पिता, तो प्रभु जो जैसे तूने प्रभु उस स्त्री के लिए प्रभु ऋण को भरा, वैसे ही प्रभु इनको भी कर्ज मुक्त करें, इनके भी कर्जे से इन्हें छुटकारा दे प्रभु, ताकि ये तेरी महिमा करे, क्योंकि तेरे पर्वत पर प्रभु उपाय होते हैं, तेरे पास उपाय है और वो उपाय इन भाई बहनों के लिए इनके जीवन के हर एक क्षेत्र में करे। जब ये कमी में है, कर्जे में है, लोन इनके ऊपर चढ़ा है प्रभु, जब जरूरतें पूरी नहीं हो पा रही हैं, बहुत सारी घटी कमियां हैं प्रभु, तू उपाय कर परमेश्वर पिता। ये आज इस वचन को थाम ले मेरे पिता। प्रार्थना है मेरे खुदावंद, होने दीजिए प्रभु, जब पिता इन पर गलत आरोप लगाए जाते प्रभु, सब कुछ प्रभु गलत होता चला जा रहा है, परीक्षाओं का दौर चल रहा है पिता। प्रार्थना है, तूने वचन में कहा है परमेश्वर कि मैं तुम्हारे सहन से बाहर परीक्षाओं में ना पड़ने दूंगा।
यस my Lord, आप दया करें प्रभु। जितने लोग दुष्ट आत्मा में या दुष्ट आत्मा के कार्य को अपने जीवन में देख रहे हैं, श्राप बंधन उनके जीवन में है, तो उन्हें वचन में कहा है कि तू छुटकारा करने वाला परमेश्वर है पिता। प्रभु इन्हें आप छुटकारा करें। आपने कहा है कि शैतान को मैंने तुम्हारे पैरों तले कुचला दिया है। इस, इन सारे वचनों के द्वारा प्रभु आप इन्हें आशीष दे खुदावंद। धन्यवाद करते पिता। आज जितने भाई बहन समस्या में, परेशानी में, दुख, बीमारी, संकट, विरोध और बहुत सारी सिचुएशन ऐसी हैं जो प्रभु उनके प्रभु किसी को भी बयान नहीं कर सकते प्रभु, परंतु इस समय उन्होंने आपके सामने रखा है, आपके सामने उन बातों को रखा है। आप सुने, उत्तर दें और सुधि ले परमेश्वर। धन्यवाद पिता। जितने भाई बहन सेवा करते प्रभु, वो मिनिस्ट्रीज करते हैं पिता, आपके कार्यों को कर रहे हैं पिता, आप उन्हें ज्ञान बुद्धि समझ दें, आप उन्हें स्थिरता दें, आप उनकी सहायता करें, ताकि प्रभु जब आपके कार्य को वो कर रहे हैं तो और अधिकाई से वो कर सके परमेश्वर। जिन्होंने आपके राज्य में बोया है प्रभु यीशु फलवंत करे, आशीषित करे और प्रभु कोई भी घटी कमी आपके लोगों के जीवन में ना हो, वरन अपरंपार आशीषों की वर्षा आप उनके जीवनों में करें पिता। आज भी यदि इनके जीवन में घटी कमी है तो प्रभु ये घटी कमियों में ना रहें प्रभु, क्योंकि ये ऐसे जल के सोते के पास है जो प्रभु यीशु मसीह कभी भी इन्हें मुरझाने नहीं देता, कभी भी प्रभु इन्हें कम नहीं होने देता, वरन फलवंत करता चला जाता है। और प्रभु वो श्रोता आप हैं। धन्यवाद करते प्रभु आज के वचन के लिए, आज के सुंदर प्रार्थना में प्रभु शुरू से लेकर अंत तक अपने लोगों को, हम सबको बनाए रखने के लिए, आशीषित करने के लिए, एक एक प्रार्थना विनती का उत्तर हाँ आमीन में देने के लिए, इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम, यूट्यूब के माध्यम से जितनी प्रार्थना विनतियां आई हैं उन सब भाई बहनों के जीवन में आपने आज की सुंदर सुबह में कार्य किया है। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता। आज के दिन को इन भाई बहनों को तेरे हाथों में देते हैं, जान, आने जाने में सुरक्षा प्रदान करें, दुर्घटनाओं से, गलत लोगों से, नेगेटिव बातों से आप इन्हें बचाएं परमेश्वर, और इनकी सहायता करें प्रभु। इनके काम सफल हो, इनके लिए सारे इंतजाम करें और प्रभु हर प्रकार का इंतजाम तेरे नाम से इनके जीवन में होने पाए। धन्यवाद करते हैं। सारी बातों में आदर, महिमा, जलाल आपको देते हुए प्रार्थना यीशु के सामर्थ्य नाम से मांगते हैं। आमीन, आमीन और आमीन।